नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल दोस्तों यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको हम लौंग के उन उपायों के बारे में बताने वाले हैं जो बहुत ही आसान है किन्तु बेहद लाबकारी उपाय है इन उपायों को यदि आप शनिवार के दिन यानि की आज के ही दिन दो या चार मिनट निकाल करके कर लेते हैं तो मा मारे तंत्र प्रशस्त्र और ज्योतिश शास्त्र में लॉंग को बहुत ही उत्तम बताया गया है। और कहा जाता है कि लॉंग का उपाय यदि सही दिन पर सही मुहूर्थ पर कर लिया जाए तो यह कभी भी विफल नहीं जाता है। लौंग को बहुत सी पूजा पाठ में भी प्रयोग किया जाता है। वह बहुत सी पूजा पाठ में यदि लौंग का प्रयोग ना किया जाए, तो उन पूजा पाठों को पूरी से संपन्न नहीं माना जाता है। दोस्तों, जहां पर लॉंग आपके स्वास्थे के ये बहुत ही अच्छी मानी गई है। दूसरी तरफ जोतिश उपायों में भी लॉंग को बहुत ही कारगर माना गया है। कहा जाता है, लॉंग का सही उपाय किसी भी व्यक्ति की बंद किसमत के ताले को तुरंत ही खोल सकती है। लॉंग के उपाय बहुत ही आसान होते हैं। बस इनकी शर्तें ये होती हैं कि इनको आपको सही माहौल पर करना होता है। और मान के चलिए आपके जीवन में कैसी ही परिशानी हो और ही समस्या हो। हर तरह के दुख से आपको मुक्ति मिल जाती है। और आपके जीवन म उन उपायों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। जिन उपायों के बारे में धर्म, शास्त्र, तंत्र, शास्त्र और कई तरह के शास्त्रों में लिखा हुआ है। और दोस्तों यकीन मानिए, यह उपाय बहुत ही आसान से उपाय है। जिनको यदि आप करते हैं, तो आप मान के चलिए, आपके जीवन में आप भी तरह की समस्या में फंसे हुए हो, किस तरह की परेशानी से परेशान हो, या किसी भी तरह की दिक्कत से तूट रहे हो, हर तरह की से आपको मुक्ति मिलना तया है, दोस्तों, यदि आप अपने जी जारी करकर के ठक है जौब नहीं लग रही थी तो अवश्य ही आपकी जौब भी लग जाएगी इसी तरह से आपका बंद पड़ा व्यापार भी चल पड़ेगा और आपकी जो भी मनोकामना होगी लौंग के उपाय से वह पूरी हो जाएगी बस इस लौंग के उपाय को आपक जड़ से नश्ट हो जाएगा इसी लिए यदि आप भी चाहते हैं शनी देव महाराज का आशीरवाद और कृपा आप पे और आपके परिवार पर हमेशा बनी रहे तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दे और कॉमेंट बॉक्स में लिख दे जैशानी देव और दोस्तों एक काम कीजिएगा कॉमेंट बॉक्स में अपनी राशी डालना मत भूलिएगा ताकि आपकी राशी के अनुसार हमको कोई भी ऐसा उपाय चलता है जिसे उपाय से आपको कोई लाब तो वो हम आपको रिपलाई के माध्य से आपके कॉमेंट में आकर के बता देंगे इसलिए दोस्तों वीडियो लाइक कर दीजे और फिर अपनी राशी कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा तो दोस्तों एक बात का जरा ध्यान रखिएगा ये जो लॉंग के हम आपको उपाय बताने वाले हैं ये बहुत ही अच शास्त्र में एक बात साफ साफ कही गई है कि लॉंग के उपाय बहुत सोच समझ के करना चाहिए इसका लाब तुरंत मिल जाता है इसका रिजल्ट भी तुरंत मिल जाता है किन्तु लॉंग के उपाय को गलत मुहूर्द पर करने पर इसका दुश प्रभाव को देखने को मि इन सब की पूजा में लॉंग का उपाए अवश्य ही किया जाता है। इनकी पूजा पाठ में ना किया जाए तो इनकी पूजा संपन्न मानी जाती है। दूसरी तरफ कहा जाता है कि लॉंग का उपाए यदि गलत तरीके से किया जाए तो कई देवी देवता क्रोधित हो जात यदि आप किसी पंडित, किसी अस्ट्रोलजर, किसी तांत्रिक के पास जाते हैं और उससे पूजा पाठ या उपाय करवाते हैं, तो उसका जो आपको मिलता है, वो थोड़ा रुक रुक के मिलता है, किन्तु किसी उपाय को किसी पूजा पाठ को आप खुद ही करेंगे, उस लाब आपको तुरंत ही मिल जाता है उसका लाब हजारों गुना आपको मिलता है तो दोस्तों ये जो लॉंग के उपाए है तो बड़े आसान से उपाए किन्तु इनको क्रिया अनुसार आपको सही मुहूर्थ पर करना होगा और एक बार यदि इन उपायों को आप करते हैं तो इन उपायों को करने के पश्चात आप पीछे मत देखना इसलिए दोस्तों यदि आप अपने जीवन में गरीबी, परेशानी इन सब चीजों से मुक्ति पाना चाहते हैं इस वीडियो को बिना भगाए अंत तक अपने ही नहीं अपने पूरे परिवार के भले के देखिएगा चलिए दोस्तों आपको हम एक-एक करके उपायों के बारे में बताते हैं किंतु निवेधन है आप से कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक कर दें सबसे पहला उपाय जो है वो है शत्रू से मुक्ती पाने का उपाय दोस्तों आप भी जानते हैं कि आज का समाज ऐसा समाज जब एक साधा जीवन भी जी रहे होते हैं तब भी आपके अडोसी पडोसी नाते रिष्टेदार आपसे जलने लग जाते हैं और आपके खिलाफ शड़यंत्र करते हैं आप प्लान बनाते हैं कि किस तरीके से आपको नुकसान पहुँचाते हैं तो दोस्तों आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है आपको बस यहां करना है कि लगातार पांच शनिवार किसी भी शनिमंदिर जाएए शनिमंदिर जाने के पश्चात आपको वहाँ पर आपको बस एक दिया जलाना है सरसों के तेल का और उसमें बस एक डाल देना है इतना यदि आप पांच शनिवार भी कर लेते हैं तो मान के चलिए शानी देव महाराज की वो कृपा आपको प्राप्त होगी कि जो भी शत्रू आपके पीछे पड़ा हुआ था वो कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा क्योंकि दोस्तों जिस व्यक्ति को भी शानी महाराज जी का आशीरवाद प्राप्त हो जाता है मान के चलिए दोस्तों उस व्यक्ति के लाखों शत्रू उसके पीछे खड़े हो वह उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते दूसरा उपाए है दोस्तों घर से नेगटिव शक्तियों को समाप्त करने का ना वो महा उपाए जो आपको हम बताना रहे हैं तो दोस्तों इस उपाए को बहुत ध्यान से सुनिएगा मा आपका जो घर है उसमें नेगटिव शक्तियां हैं काला जादू किसी ने करवाया बंधन करवाया है और आप इस चीज लॉंग से बहुत परिशान हो गए हैं और आप चाहते हैं इन तरीके की परिशानी से आपको मुक्ति मिल जाए तो दोस्तों किसी पंडित के पास पास जाने की जरूरत नहीं है ये उपाय आप खुद ही कर लीजिए और ये उपाय आपको करना है शनिवार की रात को आपको क्या-क्या लेना है तो आप एक मिट्टी का बरतन चाहे पीतल का बरतन ले लीजिए परन्तु लोहे का मत लीजिएगा ठीक है अब आपको क्या करना है ग्यारह लॉंग पांच कपूर दो इलाइची हम फिर कि इस राक को किसी डिब्बे में रख लीजिये। डिब्बे में रखने के पश्चार आपको प्रते दिन थोड़ी थोड़ी सी इस राक है। और एक लोटे जल में लेकर कि इसका चिंता जो है घर के मुख्य द्वार पर रख देना है। यदि आपने यह कर दिया तो आपके घर पर जो भी नेगेटिव शक्तियों का बांस था वो हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। और मान के चलिए शनिदेव जी के आशीरवाद से आपके घर की बरकत भी होगी, उन्नती भी होगी। तीसरा उपाए जो हम आपको बत प्रशान है, तनाव ने घेर लिया है, दिक्कतें आपके सामने खड़ी हुई है, तो इसमें आपकी कौन मदद कर सकता है, तो इसमें किसी की आपको मदद चाहिए, वो है भगवान। भोले नात देवों के देव महादेव, बिल्कुल सही सुना। आप लोगों ने यह उप ताह तक आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं, तामसिक भोजन का मतलब है शराब, मदिरा, धूमरपान, इस पूजा को एक तरीके से तपस्या माना जाता है, इस जिस व्यक्ति ने भी किया है, उसका शरीर स्वस्थ हो गया है, उसको रोगों से मुक्ति मिल गई है, और उस दो लॉंग को भगवान शिवजी को उत्तर की तरफ खड़े हो करके अर्पित कर देना है, और वहां पर आपको ओम नमह शिवाय का जाप एक हजार आठ बार करना है, क्योंकि एक हजार आठ हो गया, एक सौ आठ हो गया, ये भगवान जी का प्रिय नंबर है, इतना यदि आ आपने कर ही दिया, तो मान के चलिए दोस्तों, उपाय करने के पश्चात आपको महादेव का वो क्रिपा प्राप्त होगी, वो प्राप्त होगा कि आप रोग मुक्त हो जाएंगे, आपके तनाव, परेशानी, दिक्कतों से जो आप जूज रहे थे, परेशान थे, आप इन व्यापार चलते बंद हो गया, ठप पड़ गया, और आप इस चीज से बहुत परेशान हैं, तो इसमें एक बहुत आसान सा उपाय बताया गया है, तो आप एक बात को ध्यान रखिएगा, जो व्यापार में हमको किसी की सहायता चाहिए, किसी देवता की जरूरत पड़ती ह वो है, भगवान गणेश, भगवान, गणेश जी का आपको आशीरवाद मिल जाए, तो आपके जीवन में आपका व्यापार भी अच्छा चलेगा, और आप बहुत ही उन्नती करेंगे, अपने व्यापार के साथ तो बस यही करना है, कि बुधवार के दिन गणेश भगवा भगवान जी के समक्ष आपको गाय के दूध से बना हुआ घी का दीपक जलाना है, यह किसी भी बुधवार को कर सकते हैं, और आपको एक लाल पोटली लेकर के जानी है, लाल पोटली में आपको गिन के 21 लॉंग लेकर जानी है, और ग्यारह कपूर लेकर के जानी है, और व की दुकान में जो नजर लगी थी बाधाएं थी बंधन था वो समाप्थ हो जाएगा इसी की राक का छीटा आपको लगातार दो हफते मतलब 14 दिन लगातार गंगा जल से अपनी दुकान के प्रवेश द्वार पर मारना है इतना यदि आपने कर दिया तो गणेश भगवान ज लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वो आशीरवाद मिलता है जिसके पश्चात उसके जीवन में धन बंधी सारी परेशानिया समाप्थ हो जाती है तो उपाय बड़ा सरलसा है आपको बस यही करना है दोस्तों शुक्रवार के दिन और ध्यान रखियेगा शुक्रवार के दि पांच लौंग रखकर के माता लक्ष्मी जी को अर्पित करना है अब शनिवार की रात को उसी गुलाब किसी भी बहती हुई नदी में बहा दीजिए या किसी तालाब में बहा दीजिए और ये जो पांच लौंग है इसको किसी लाल पोटली में रख लीजिए पांच जीवन में जो भी धन संबंधित परेशानी थी वो समाप्थ हो जाएगे और माता लक्षमी जी के आशीरवाद से अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करेंगे आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी वीडियो अच तक बने रहने के लिए